Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai Educational. Rai Educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, इसके पहले आप लोगों को पता चल गया होगा कि हमारी जो सुनवाई होनी थी आज चौदह तारीख को, वो उसकी डेट नेक्स्ट डेट हमको मिली है तेईस मई। और तेईस मई के बारे में मैंने उपयोगिता, उपलब्धियाँ सारी चीज़ें बता दी कि तेईस तारीख क्यों इम्पोर्टेंट है सरकार के लिए भी, उनहत्तर हज़ार भर्ती वालों के लिए विशेषतः। तो हर जगह से भी ये आ रही है क्योंकि कमेंट सेक्शन मैं रीड करता हूँ, आप सभी को पता है, सबके कमेंट पढ़ता ज़रूर हूँ, जवाब समय की व्यस्तता के कारण ना दे पाना वो अलग बात है, लेकिन कमेंट सबके पढ़ता हूँ। ओके, तो सिंगल बेंच के ऑर्डर पर स्टे लग चुका है, ये तो मैं तो बोल नहीं रहा है ना, मैं जज नहीं हूँ ना मैं वकील हूँ और ना ही मैं जाके वहाँ पे कोर्ट रूम में बैठा था। सीधी और स्पष्ट बात है, जो लीगल अपडेट मिलती है लीगल टीम की तरफ से आप लोगों तक पहुँचाने का पूरा श्रेय है मेरा और मेरी इस चैनल का। तो लीगल टीम की पुष्टि पुनः बता दूँ और ये पूरी चीज़ों को ऑथेंटिकेट करूँगा शाम की। और अभी ये भी बता दूँ कि जो ये स्टे वाला बात है ये बस लीगल टीम की तरफ से ही जानकारी जो भी पोस्ट के जरिए प्राप्त होती है वही है। इस चीज़ की पुष्टि कब होगी? जब शाम को आपकी कोर्ट की ऑर्डर कॉपी आएगी तो पुष्टि हो जाएगी, ठीक है। तो अब उन अभ्यर्थियों के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है जो बहुत पहले ढोल नगाड़े बजाते थे आके कमेंट सेक्शन में कि अब तो भैया कुछ नहीं होने वाला, सरकार भी नहीं जा रही, चालीस पैंतालीस पे आएगा रिज़ल्ट और हम रिज़ल्ट निकलवाएंगे। तब अब उन अभ्यर्थियों को मैं आह्वान्वित करना चाहता हूँ कि आगे कमेंट सेक्शन में अपना ज्ञान का परिचय थोड़ा सा लहराएं और ज्ञान प्रदान करें, हम लोगों को भी राह दिखाएं। साठ पैंसठ वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जो शुरू से हमसे जुड़े हैं वो थोड़े से निराश हो रहे हैं। तो इसमें तो आपको और डबल खुशी होनी चाहिए कि अब सरकार के पास भी तमाम समय है, सरकार को तमाम समय मौका दे दिया गया है। और ये इम्पोर्टेंट है कि सरकार सारी चीज़ों को निपटारा करते हुए जो बीस तारीख बीस तारीख बोल रहे थे, अब तेईस तारीख तक मौका मिल गया है, जो मैं पहले से ही बोल रहा था आप लोगों को। ये आपको अगर वीडियो देख रहे होंगे आपको तो पता होगा। तो इसी के बारे में पूरी चर्चा करूंगा। तो पहले ऑथेंटिकेशन के लिए लीगल अपडेट देख लेते हैं, फिर थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सुनील कुमार जी को तो जानते ही होंगे, लीगल अपडेटर हैं, बहुत प्रतिभा के धनी व्यक्ति हैं और बहुत लीगल अपडेट देते हैं, बहुत अच्छे से अपडेट देते हैं। तो इन्होंने लिखा हुआ है कि अग्रिम सुनवाई तेईस मई तक सिंगल बेंच के आदेश पे रहेगा स्थगनादेश, यानी कि स्टे।
तो हिंदी तो पढ़ लेते होंगे। जो अभ्यर्थी आगे कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा बवंडर मचाने वाले हैं अपने शब्दों से, और जो समझते हैं कि हम शिक्षक बन जाएंगे इन्हीं शब्दों के ज़रिए, तो उनके लिए ये थोड़ा सा देख लीजिए, स्थगनादेश यानी कि स्टे लिखा हुआ है, ठीक है ना। इनके माध्यम से इन्होंने पोस्ट किया और ये लोग पर डे सचिव जाके हाईकोर्ट खंडपीठ में बैठते हैं, सुनवाई पूरी समझते हैं, फिर ये अपडेट देते हैं। तो ये तो फालतू अपडेट तो देते होंगे नहीं, है ना। तो ये तो समझ में आ गया कि तेईस तारीख सिंगल बेंच का जो आदेश रहा है उनतीस मार्च वाला, उस पर स्थगनादेश यानी स्टे लग चुका है। और आप लोगों को पता है कि आठ मई तक अपोजिशन वालों को अपना ऑब्जेक्शन दायर करना था, जो उन्होंने नहीं किया। आखिरी में आके जो उनकी पुरानी रवैया है और उनके कुछ आएंगे साथी यहाँ पे कमेंट करेंगे और अपना भाषा की गरिमा को तोड़ते हुए समुद्र बनेंगे, उफान मचाएंगे और उसी भाषा के ज़रिए आज तक वो शिक्षण कार्य करते रहे हैं और उम्मीद है कि वैसे ही करते रहेंगे। क्योंकि अभी आप लोगों को एक पोस्ट मैंने दिखाया था, एक वीडियो भी बनाया था उस पर कि जो प्राथमिक की जो दशा है वो इन्हीं महानुभावों की वजह से है, जो दशा गिरती जा रही है शिक्षा के स्तर इन्हीं महानुभावों की वजह से। तो ये आप लोगों को पता है कि तीन दिन तक का टाइम था, आठ तारीख तक नहीं किया उन्होंने, तेरह तारीख को ले आके किए, वो कल जाके कर दिए। तो सीधी बात है, रिजॉइंडर का भी तीन दिन का समय मिलता है रिजॉइंडर दाखिल करने का अपनी तरफ से, सरकार या लीगल टीम जो भी है उनकी तरफ से। तो रिजॉइंडर दाखिल करने के लिए तीन दिन का मौका मिला है और सरकार की अपील जल्द हो जाएगी, ये सभी चीज़ें हैं और विस्तृत जानकारी आपको शाम तक तो अपडेट मिल ही जाएगी। तो पुनः बता दूं कि पैनिक मत होइएगा, जो साठ पैंसठ के समर्थक हैं मजबूत स्थिति में रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और विपक्षियों का सामना करते रहिए। वो जितना तांडव मचाना चाहे उनको मचाने दे दीजिए, क्योंकि उनको समझ में आ चुका है कि जो उनका साथ देने वाले थे पंसारी जी, स्पष्ट भाषा में बोल रहा हूँ पंसारी जी, और कुछ लोग तो उनको अजवाइन पंसारी भी बोलते हैं, तो स्पष्ट भाषा में बोल रहा हूँ कि लोगों की भी मानसिकता से आप भ्रमित करते थे, खेल रहे थे, तो अब आपके साथी को ही समझ में आ गया कि आप कहाँ तक जा सकते हैं, तो वो अब तांडव मचा रहे हैं, उनके पास कुछ बचा नहीं है, तो जितना हो सकेगा वो यहाँ पे तांडव करेंगे। लेकिन जितने भी हमारे मित्र हैं जो साठ पैंसठ के समर्थक हैं, बिल्कुल पैनिक मत होइए, क्योंकि अब सही स्थिति में आप लोग चल रहे हैं और जल्दी आपको निर्णायक फैसला देखने को मिलेगा। मोटिवेटेड रहिए, हंसते रहिए और व्यक्तिगत जो भी आपको लगे कि प्रश्न है या कोई ये फेक न्यूज़ ट्रेवल हो रही है व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, तो ज़रूर हमसे प्रश्न कीजिए, वो आपको सारी चीज़ें ऑथेंटिकेटेड हम जानकारी प्रदान करेंगे। तो बस मुस्कुराते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। Stay tuned on Rai Educational. God bless you all. Thank you so much.